ये लोग झूठे लोग हैं, इन लोगों ने केवल झूठ की खेती की है अब तक, और देश के लोग समझ चुके हैं इनको, और इस बार तभी ना हालत खराब है। लालू जी ने जो काम किया, हार्वर्ड से लेके एनसीईआर यूनिवर्सिटी तक लोग उनसे पढ़ने आते थे, मैनेजमेंट गुरु के नाम से कहलाए जाने लगे। अगर ये भाजपा के नजर में जंगल राज है तो आज जो narendra modi जी की राज है वो राक्षस राज है। नौकरी के एजेंडे ने उनको सड़क पे ले आया है। modi जी, जरा बिहार को विशेष राज का दर्जा आपने देने की बात की थी, जरा बता दो, दस साल हो गए अब तक नहीं मिला। ये लोग झूठे लोग हैं, इन लोगों ने केवल झूठ की खेती की है अब तक, और देश के लोग समझ चुके हैं इनको, और इस बार तभी ना हालत खराब है। नौकरी के एजेंडे में इन लोगों को रोड पे ला दिया है। इसलिए बीजेपी का पूरा सफाया बिहार से तो हो ही गया, और हमने कहा था चौंकाने वाला रिजल्ट लाएंगे, और चौंकाने वाला ही नहीं बल्कि ऐसा रिजल्ट लाएंगे ताकि एनडीए की सरकार केंद्र में नहीं बनेगी।
वो कह रहे हैं कि अगर इंडिया अलायंस की सरकार आई तो पूरे देश में लालू जैसा जंगल राज का हालात हो जाएगा, अमित शाह कह रहे हैं।
लालू जी जब यूपीए की सरकार ने आरटीआई लाने का काम किया, फूड सिक्योरिटी बिल लेने लाने का काम किया, राइट टू एजुकेशन लाने का काम किया, यूपीए की सरकार ने मनरेगा लाने का काम किया, यूपीए की सरकार ने, लालू जी ने नब्बे हजार करोड़ का मुनाफा रेलवे को दिलाने का काम किया, रेलवे मंत्री रहते लालू जी ने हर बजट में किराया कम किया, बिहार में तीन चार रेलवे का कारखाना देने का काम किया, स्लीपर में जो गरीब चलते थे वो भी एसी में चले, गरीब रथ जैसे ट्रेनें देने का काम किया। लालू जी ने जो काम किया, हार्वर्ड से लेके एनसीईआर यूनिवर्सिटी तक लोग उनसे पढ़ने आते थे, मैनेजमेंट गुरु के नाम से कहलाए जाने लगे। अगर ये भाजपा के नजर में जंगल राज है तो आज जो narendra modi जी की राज है वो राक्षस राज है।
narendra modi बिहार आ रहे हैं, पटना में रोड शो भी है, क्या कहेंगे?
सड़क पे ले आए उनको, नौकरी के एजेंडे ने उनको सड़क पे ले आया है। modi जी, जरा बिहार को विशेष राज का दर्जा आपने देने की बात की थी, जरा बता दो, दस साल हो गए अब तक नहीं मिला। एक चीनी का मिल modi जी नहीं खोल पाए बिहार में। पटना सेंट्रल यूनिवर्सिटी को सेंट्रल यूनिवर्सिटी का दर्जा नहीं दिया इन्होंने। किस मुंह से पटना आ रहे हैं? जवाब देना पड़ेगा, हमको ही नहीं अपने साथी को भी जवाब देना पड़ेगा, और साथी को भी जवाब देना पड़ेगा कि उनका मांग अभी भी बरकरार है कि नहीं।